देखो, जो टॉपिक हमने स्टार्ट करना था वो था probability distribution. रैंडम वेरिएबल मैंने तुम्हें समझा दिया था, अभी देखते हैं probability distribution. Probability distribution कुछ नहीं है, बस एक अरेंजमेंट है इस तरह का। रैंडम वेरिएबल एक्स होगा, उसकी जो डिफरेंट वैल्यूज होंगी वो, और उसके साथ में उससे एसोसिएटेड जो प्रोबेबिलिटी होगी उस एक्सपेरिमेंट में, यानी कि जो एक रैंडम वेरिएबल आया मान लो एक्स वन, तो उसके एसोसिएटेड प्रोबेबिलिटी जो होगी पी एक्स वन। अगर रैंडम वेरिएबल एक्स टू है तो उसके अकॉर्डिंग जो उसकी जो एसोसिएटेड प्रोबेबिलिटी होगी पी एक्स टू। इस तरह से ये जो ये जो आ, हम कहें टेबल बनेगा, इसी टेबल को हम क्या कहते हैं, probability distribution कहते हैं। इसमें ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जो P X one, P X two, P X three और पी एक्स एन, इन सबको मिला के जो सम करें, इनका सबका जो सम करेंगे ना वो वन आएगा। Sum of probabilities of all क्या आएगा, वन आएगा। और ऑब्वियस सी बात है, प्रोबेबिलिटी जो होती है क्या होती है, जीरो से बड़ी तो होती है, जीरो के बराबर भी हो सकती है। पी आई जो हो सकती है ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, इनमें से कोई वैल्यू नेगेटिव नहीं हो सकती, ठीक है, और वन से बड़ी नहीं हो सकती। ये वैल्यूज़ क्या होंगी, जीरो से लेके वन के बीच में लाई करेंगी, ठीक है, वन भी हो सकती है। The real values x one, x two, x n are the possible values of random variable x. X one, x two ये किसकी वैल्यू थी रैंडम वेरिएबल की? पी आई यानी कि P one, P two, P three, P N is the probability. ये क्या है, प्रोबेबिलिटी है किसकी, उस रैंडम वेरिएबल से एसोसिएटेड, ठीक है। ये अभी ज़्यादा अच्छे से समझ में नहीं आया होगा, जब मैं एक क्वेश्चन करा दूंगा, क्वेश्चन कराने के बाद इस वीडियो को एक बार दोबारा से देखेंगे तो ये ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है।